कनाडा के पीएम justin trudeau ने 2025 से विदेशी अस्थायी कर्मचारियों की भर्ती के लिए नियम सख्त कर दिए हैं। उन्होंने इसे कनाडा फर्स्ट का नाम दिया है। ट्रूडो ने गुरुवार को सोशल मीडिया पर बताया कि कंपनियों को नौकरी में अब कनाडाई नागरिकों को प्राथमिकता देनी होगी। ये जानते हैं क्या है कनाडा फर्स्ट और इसका क्या असर पड़ेगा उन भारतवासियों पर जो कनाडा में रह रहे हैं या वहां रोजगार के चक्कर में जाते हैं। भारत और कनाडा के रिश्ते में कड़वाहट आने के बाद कनाडा में काफी कुछ बदल रहा है, जिसमें से एक सही कनाडा फर्स्ट। जी हां, दरअसल कनाडा की कंपनियों को अब विदेशी कर्मचारियों को अस्थायी तौर पर नौकरी पर रखने से पहले यह बताना होगा कि उन्हें कनाडा का योग्य नागरिक नहीं मिला। उन्होंने कहा कि यह निर्णय अस्थायी है और कनाडा की आबादी में हो रहे इजाफे को रोकने के लिए लिया गया है। ट्रूडो ने सरकार के इस फैसले से प्रवासी और युवाओं के बीच बेरोजगारी बढ़ सकती है। भारतीय छात्र शॉपिंग मॉल, फूड स्टोर और रेस्टोरेंट में काम कर रहे हैं। कनाडा में 2023 में भारतीय अस्थायी वर्करों की संख्या सबसे ज्यादा थी। कुल एक लाख तिरासी हजार अस्थायी कर्मचारियों में से सत्ताईस हजार भारतीय थे। ट्रूडो सरकार ने 2022 में कोरोना महामारी के बाद मजदूरों की कमी के चलते नए नियम बनाए थे, तभी इसे अस्थायी विदेशी कर्मचारी कार्यक्रम नाम दिया था। इसमें गैर कनाडाई लोगों को रोजगार से जुड़े प्रतिबंधों में राहत दी गई। इसके अलावा उनकी सैलरी में भी इजाफा किया गया। सरकार के इस कदम का भारतीय छात्रों को खूब फायदा हुआ। वहां गए छात्र अपनी पढ़ाई के अलावा पार्ट टाइम नौकरी करने लगे। फोर्ब्स की एक रिपोर्ट के मुताबिक ट्रूडो सरकार के फैसले के बाद कई भारतीय छात्रों ने अमेरिकी यूनिवर्सिटी में दाखिला ना लेते हुए कनाडा यूनिवर्सिटी को चुना। विदेश मंत्रालय के मुताबिक 2024 में लगभग तेरह लाख पैंतीस हजार आठ सौ इकहत्तर भारतीय छात्र विदेशों में पढ़ रहे हैं। इसमें सबसे ज्यादा कनाडा में चार लाख सत्ताईस हजार छात्र हैं। ट्रूडो ने कहा कि कोरोना के दौरान लगाए गए प्रतिबंधों के कारण हमारी इकोनॉमी का जो नुकसान हुआ था उससे उबरने में प्रवासियों ने अहम योगदान दिया है, लेकिन अब इसमें बदलाव करने का समय आ गया है। कनाडा को अपनी जनसंख्या को स्थिर करने की जरूरत है। कनाडा विदेशी नागरिकों को स्थायी नागरिकता देने में भी कटौती करने जा रही है। प्रवासी मंत्री मार्क मिल ने गुरुवार को कहा कि एक साल पहले हमने 2025 और 26 में 5-5 लाख लोगों को नागरिकता देने का फैसला किया था, लेकिन हमें यह बदलना पड़ रहा है। कनाडा की जनसंख्या वृद्धि विकसित देशों में सबसे ज्यादा है। कनाडा की 2021 की जनगणना के मुताबिक 23% आबादी विदेश में जन्मी थी, जिन्हें बाद में कनाडा की नागरिकता मिली। 2021 तक ज्यादातर अप्रवासी एशिया और मिडिल ईस्ट के थे। कनाडा में हर पांच में से एक अप्रवासी भारतीय है। इस हिसाब से कनाडा फर्स्ट नियम लागू होने के बाद इसका असर भारतीय नागरिकों पर भी देखने को मिल सकता है। व्यापार या रोजगार की दृष्टि कनाडा जाते हैं।